इस वक्त हम पुराने नियम में प्राप्त यहेचकेल भहुश्रक्ता की पुस्तक अध्याय 20 को पड़ रहे हैं. यहेचकेल भहुश्रक्ता की पुस्तक अध्याय 20. फिर सात्वे वर्ष के पाच्वे महिने के दस्वे दिन को इस्राइल के कितने पुरुनिये यहोवा से प्रश्न करने को आए और मेरे सामने बैठ के तब यहोवा का यहवचन मेरे पास पहुचा कि हे मनुश्र के संतान इस्राइली पुरुनियों से यह कहा कि प्रभु यहोवा यो कहता है कि क्या तुम मुझसे प्रश्न करने को आए हो प्रभु यहोवा की यहवानी है कि मेरे जीवन की सवगंद तुम मुझसे प्रश्न करने न पाओगे हे मनुष्य के संतान, क्या तु उनका न्याय न करेगा, क्या तु उनका न्याय न करेगा, उनके पुर्खाओं के घिनवने काम उन्हें जता दे। और उनसे कहा, कि प्रभु यहवा यो कहता है, कि जिस दिन मैंने इस्राइल को चून लिया और याकुब के घराणे के वन्ष से शपत खाई, और मिस्र देश में अपने को उन पर प्रगट किया, और उनसे शपत खाकर कहा, मैं तुम्हारा परमिश्वर यहवा हूँ। उसी दिन मैंने उनसे यह भी शपत खाई, कि मैं तुमको मिस्र देश से निकाल कर एक देश में पहुचाऊंगा, जिससे मैंने तुम्हारे लिए चून लिया है, वह सब देशों का शिरोमनी है, और उसमें दूध और मधु की धाराए बैती है, फिर मैंने उनसे कहा, जिन गिनवनी वस्तुओं पर तुम्हें से एके की आखे लगी है, उन्हें फेक दो, और मिस्र की मुर्तों से अपने को अशुध न करो, मैं तो तुम्हारा परमिश्वर यहवा हूँ, परंतु वे मुझ से बिगड गए, और मेरी सुननी न चाही, जिन गिनवनी वस्तुओं प उनकी आखें लगी थे, उनको किसी ने फेका नहीं, और मिस्र की मुर्तों को छोड़ा है, तब मैंने कहा, मैं यहीं मिस्र देश के बीच तुम पर अपनी जलजलाहट भड़काऊंगा, और पूरा प्रकोप दिखाऊंगा, तो भी मैंने अपने नाम के निमित्त ऐसा किया, कि वहाँ उन जातिव के सामने आपवित्र न ठहरे, जिनके बीच वे थे, और जिनके देखते हुए मैंने उनको मिस्र देश से निकालने के लिए अपने को उन पर प्रगट किया था, मैं उनको मिस्र देश से निकालकर जंगल में ले आया, और वहाँ मैंने उनको अपनी विधिया बताए, और अपने नियम बताए, कि जो मनुष्य उनको माने, वहाँ उनके कारण जीवित रहेगा, फिर मैंने उनके लिए अपने विश्राम दिन ठहराए, जो मेरे और उनके बीच चिन्न ठहरे, कि वे जाने कि मैं यहुआ उनका पवित्र करने वाला हूँ, तव भी, इस्रायल के घराने ने जंगल में मुझसे बलवा किया, वे मेरी विधियो पर न चले, और मेरे नियमों को तुच्छ जाना, जिन्हें, यदि मनुष्य माने तो वहाँ उनके कारण जीवित रहेगा, और उन्होंने मेरे विश्राम दिन को अती अपवित्र किया, इनका अंतकर डालूगा, परंतु मैंने अपने नाम के निमित्त ऐसा किया, कि वहाँ उन जातिव के सामने, जिनके देखते मैं उनको निकालाया था, अपवित्र न ठहरे, फिर मैंने जंगल में उनसे शपत थाई, कि जो देश मैंने उनको देदिया, और जो सब देशों का शिरोमनी है, जिसमें दूध और मधु की धाराये बैती है, उसमें उन्हें न पहुचाऊंगा, क्योंकि उन्होंने मेरे नियम तुछ जाने, और मेरी विधियों पर न चले, और मेरे विश्राम दिन अपवित्र किये थे, इसलिए कि उनका मान अपनी मुरतों की ओर लगा ह कर डाला, फिर मैंने जंगल में उनकी संतान से कहा, अपने पुर्खाओं की विधियों पर न चलो, न उनकी रितियों को मानो, न उनकी मुरते पूच कर अपने को अशुद्ध करो, मैं तुम्हारा परमिश्वर यहोँ आहूं, मेरी विधियों पर चलो, और मेरे नियमों के मानने में चवकसी करो, और मेरे विश्रामदिनों को पवित्र मानो, और वे मेरे और तुम्हारे बीच चिमनट हैरे, जिससे तुम जान जाओ कि मैं तुम्हारा यहोँ परमिश्वर हूँ, परंतु उसकी संतान ने भी मुझ से बलवा किया, वे मेरी विधियों पर न चलो, न मेरे नियमों के मानने में चवकसी की, जिन्हें यदि मनुष्रे माने, तो वह उनके कारण जीवीत रहेगा, फिर मेरे विश्रामदिनों को उन्होंने अपवित्र किया, तब मैंने कहा, मैं जंगल में उन पर अपनी जलजलाहड भढ़का कर अपना प्रकोप तो भी मैंने हाथ खीच लिया और अपने नाम के निमित्त आइसा किया, जिससे वह उन जातियों के सामने जिनके देखते हुए मैं उन्हें निकालाया था और पवित्र न ठेरे, फिर मैंने जंगल में उनसे शपत खाई, कि मैं तुम्हें जाती-जाती में तितर भीतर करू और देश-देश में छितरा दूँगा, क्योंकि उन्होंने मेरे नियम न माने, और मेरी विधियों को तुछ जाना, और मेरे विश्राम दिनों को अपवित्र किया, और अपने पुर्खाओं की मुर्तों की ओर उनकी आखे लगी रही, फिर मैंने उनकी ऐसी विधिया ठेरा जो अच्छी नर्ठ है रहे, और ऐसी रितिया जिनके कारण वे जीवित नर है, अर्थात वे अपने सबस्त्रियों के पहलटों को आग में होम करने लगे, इस रिति मैंने उन्हें उन्ही की भेटों के द्वारा आशुद्ध किया, जिससे उन्हें निर्वंश कर डालो, और तब वे जान ले कि मैं यहवा हूँ, हे मनुश के संतान, तू इस्रायल के घराणे से कहे, प्रभू यहवा यह कहता है, कि तुम्हारे पुर्खाओं ने इसमें भी मेरी निन्दा की, कि उन्होंने मेरा विश्वास घात किया, क्योंकि जब मैंने उनको उस तेश में पर दुष्टी करके, वहीं अपने मेलबली करने लगे, और वहीं रीस्तिलाने वाली अपनी भेते चढ़ाने लगे, और वहीं अपना सुखदायक सुगंद द्रव्य जलाने लगे, और वहीं अपने तपावन देने लगे, तब मैंने उनसे पूछा, जिस उचे स्थान को तुम लोग जाते हो, उसका क्या प्रयोजन है? इससे उसका नाम आज तक बामा कहलाता है. इसलिए इसराल के घराने से कहा, प्रभु यहोवा, तुमसे यह पूर्चता है कि क्या तुम भी अपने पुर्खाओं की रीती पर चलकर अशुद्ध बने हो, और उनके घिनवने क कामों के अनुशार क्या तुम भी वेविचारिनी की नाई काम करते हो? आज तक जब जब तुम अपनी भेटे चढ़ाते और अपने लड़के वालों को होम करके आग में चढ़ाते हो, तब तब तुम अपनी मुर्टों के निमित्त अशुद्ध ठहरते हो. है इसराल के घर कि हम काठ और पत्थर के उपासक होकर अन्ने जातियों और देश तेश के कुलों के समान हो जाएंगे. वहां किसी भाती पुरी नहीं होने की. प्रभु यहवा यो कहता है कि मेरे जीवन की शपत निश्चे मैं बली हात और बढ़ाई हुई भूजा से और भढ़काई हुई जलजलाहट के साथ तुम्हारे उपर राज्य करूँगा. और मैं बली हात और बढ़ाई हुई भूजा से और भढ़काई हुई जलजलाहट के साथ तुम्हें देश तेश के लोगों में से अलग करूँगा. और उन देशों में से जिनमें तुम तीतर बीतर हो गए थे इक मैं तुम्हारे पुरुजों से मिस्र देश रुपी जंगल में मुकदमा लड़ता था। उसी प्रकार तुमसे मुकदमा लड़ूंगा। प्रभुयोवा की यही वारी है। फिर मैं तुम्हें लाठी के तले चठाऊंगा और तुम्हें वाचा के बंधन में डालोंगा और मैं तुम्हें से सब बलवाईयों को जो मेरा प्रात करते हैं निकाल कर तुम्हें शुद्ध करूंगा। और जिस देश में वे टिकते हैं, उसमें से मैं उन्हें निकाल दूँगा। परंतु इसरायल के देश में घूसने न दूँगा। तब तुम जान लेंगे कि मैं यहवा हूँ। और हे इसरायल के घराने, तुमसे तो प्रभु यहवा यह कहता है कि जाकर अपने अपनी पवित्र नाम को अपनी भेटों और मुरुतों के द्वारा फिर अपवित्र न करना। क्योंकि प्रभु यहवा की यह वानी है कि इसरायल का सारा घराना अपने देश में मेरे पवित्र परवत पर सब का सब मेरी उपास न करेगा। वही मैं उनसे प्रसं न हूँगा और मै वहीं तुम्हारी उठाई हुई भेटे और चढ़ाई हुई उत्तम उत्तम वस्तवे और तुम्हारी सब पवित्र की हुई वस्तवे तुमसे लिया करूँगा। और जब मैं तुम्हें इसराईल के देश में पहुचाऊंगा जिसके देने की शपत मैंने तुम्हारे पुरोजों के साथ खाई थी तब तुम जान लोगे कि मैं यहवा हूँ और वहां तुम अपने चाल चलन और अपने सब कामों को जिनके करने से तुम अशुद्ध हुए ह जब मैं तुम्हारे साथ तुम्हारे बुरे चाल चलन और बिगड़े हुए कामों के अनुशार नहीं परन्तु अपने ही नाम के निमित्त बरताव करूँगा तब तुम जान लोगे कि मैं यहवा हूँ प्रभु यहवा की यही वानी है फिर यहवा का यहवचन मेरे पास पहुचा कि हे मनुशे के संतान अपना मुख दखिन की ओर कर और दखिन की ओर वचन सुना और दखिन देश के वन की विशे में भविश्वानी कर दखिन देश के वन से कहा कि यहवा का यहवचन सुन प्रभु यहवा यो कहता है कि मैं तुझमें आग लगाऊंगा और तु उसके कारण दक्षिन से उत्तर तक सब के मुख जुलस जाएंगे। तब सब प्राणियों को सूच पड़ेगा कि यह आग यहवा की लगाई हुई है और वह कभी न बूझेगी। तब मैंने कहा हाए, परमिश्वर यहवा लोग तो मेरे विशे में कहा करते हैं कि क्या वह कुस्टांत ही का कहने वाला नहीं है।